तो फ्रेंड्स मेरे पेट में कोई बात नहीं पचती है और मैं कुछ लेकर आया था और जब ये सब कानपुर शॉपिंग करने के लिए गए थे तो वहाँ पे बॉडी शॉप पे एक जो है वो जो फेस वॉश एंड ऑल ये सारी चीज़ें जो है ना सबा को पसंद नहीं है, हैं? उसको पसंद नहीं है लेकिन फिर भी मैं उसके लिए यही गिफ्ट लेकर आऊँगा। ये बात की कौन सी तुक हुई भाई? कुछ कह रहे हो, कुछ समझ में आ रहा है आपको या आप क्या कह रहे हो? एक तरफ आप बोल रहे हो कि ये सारी चीज़ें चालू Appi को पसंद नहीं है और एक तरफ जो चालू Appi इन सारे ब्रांड्स को सेल करती फिरती है अपने subscriber को, ये ख़रीदो मेरा ट्वेंटी ट्वेंटी का ये लगा कर ये ख़रीदो, इसमें ये है फेस वॉश और बॉडी वॉश और ये फलाना और ढिमाका, इतनी सारी चीज़ें, और उसको पसंद नहीं है। पसंद नहीं है तो सिर्फ वो बेचने के लिए, पैसा कमाने के लिए दूसरों को भी सामने से बताती हैं तारीफ़ कर करके, और पसंद नहीं है तो फिर भी तुम उसके बाद भी यही ईद का गिफ्ट ले आए। अरे भाई कंगन लाते, सोने के बुंदे लेकर आते, नोज़ पिन लेकर आते, सस्ते से सस्ती तो नोज़ पिन भी बड़े आराम से आ सकती थी ना ईद में देने के लिए। बॉडी वॉश है, और वो भी जब जब वो उसको खुद को पसंद नहीं है खुद ही कह रहे हो। <laughs> मज़ा नहीं आया फनी भाई। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे कि मेरे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। तो भाई ये तो सुन लिया आपने फनी भाई ईद में अपनी प्यारी सी कमाने वाली वाइफ को क्या दे रहे हैं और कह रहे हैं कि मेरे पेट में कोई बात नहीं पचती है, लेकिन इसके दिमाग में कीड़ा दो जाता है कि जब मैं इससे अलग हो जाता हूँ तो उसको ये लगता है अब क्या लेगा, अब क्या लेगा। हाँ, उनको इसलिए हो जाता है क्योंकि उनका फ़ोन जो है जिसमें पेटीएम करो आपके पास होता है, या वो आपसे पैसे लेकर गए होते हैं तो उनको ये लगता है हाय रे मेरे पैसे लेकर गए हैं, अब क्या खरीद के लेकर आएगा इससे, इसलिए उनको चिंता होती है। क्योंकि फनी भाई आप तो कोई काम नहीं करते, ये तो सारी दुनिया को ही पता है, और जो कोई काम नहीं करता तो उसके पास पैसे कहाँ से आएंगे। तो फिर डेफिनेटली जो काम है वो तो चालू Appi का है, तो अकाउंट भी चालू Appi का ही होगा, तो पैसे भी उन्हीं के ही होंगे, तो उन्हीं से लेने पड़ेंगे। और ये वही फनी भाई हैं, इन्होंने फ्रेंड्स ऐसे मत कहो, फनी मेरी वाईटी के पीछे नहीं है, वो मुझे तब से प्यार करता है जब से मैं वाईटी पे भी नहीं आई थी, तब तक मेरा youtube चैनल भी नहीं था, वो बस मुझसे प्यार करता है, उसको मेरे वाईटी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो मेरे लिए जॉब छोड़ के आ गया था क्योंकि तुम लोगों ने डिसाइड कर लिया था कि अब मैं इतना कमा लूँगी कि तुम मेरे पीछे पीछे रही हो, अपने माँ बाप को छोड़ देना और मैं कमाऊंगी और आराम से अपनी लाइफ को एंजॉय करेंगे, अपने तुम्हारे बूढ़े माँ बाप को यहीं छोड़कर। मुझे एक ऐसा बंदा चाहिए जो दिन रात मेरे पीछे पीछे रहे, मेरी सैंडल उठा के घूमे, मेरे पीछे कैमरा लेकर घूमे, अपने माँ बाप की ना सुने, अपने कल्चर को भूल जाए, बाकी लुक में कैसा भी हो, मुझसे डाउन हो, मैं बीस वो उन्नीस हो तो भी चलेगा, मैं बीस वो पंद्रह हो तो भी चलेगा, कोई काम ना करे तो भी चलेगा, मैं पाल लूँगी ना, बट ऐसा हो जो मेरे पीछे पीछे घूमे। और वैसा ही उन्हें मिल भी गया। आप सबसे मेरा एक ही सवाल है, प्लीज़ ज़रा जवाब ज़रूर दीजिएगा, चाहे वो उनके सपोर्टर हो, चाहे उनको पसंद करने वाले हों, चाहे उनको नापसंद करने वाले हों। आप मुझे एक बात बताइए, अगर इनकी कोई जॉब होती, कोई काम होता, तो क्या ये डेफिनेटली अपने माँ बाप को छोड़कर अगर ना जाने का फ़ैसला लेते तो क्या ये जो है साथ में रह पाते, इनकी शादी हो पाती? अगर ये फ़नी मना कर देता कि मैं किसी भी हालत में अपने माँ बाप को छोड़कर, मुदाहा छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा, अगर हाँ तो भी जवाब दीजिए, अगर ना तो भी जवाब दीजिएगा। तो इस बात ने क्लियर कर दिया है कि ये जो video उन्होंने आकर बनाई थी आठ सवा आठ मिनट की, जो भोपाल भाग कर आई थी स्पेशली अपनी ननद नंदोई के लिए और कुछ ख़ास रिश्तेदारों के लिए कि वाई टी से ये है, फ़लाना है, ढिमाका है, वो मेरे पैसों के पीछे नहीं है और वो बहुत अच्छा लड़का है, वो मुझे तब से प्यार करता है जब मैं आठ हज़ार रुपये की नौकरी करती थी। तो मैडम आपके सारे दावे झूठे हो गए। आपके ना चैनल पर दो video हैं, तो प्लीज़ मेहरबानी करके ना वो दोनों video रिमूव कर दीजिए, क्योंकि बहुत ट्रॉलिंग होती है आपकी उनसे। क्यों? एक तो यही वाली कि फ़नी मेरी वाईटी के पीछे नहीं है, उसे मेरे पैसों का कोई लालच नहीं है, उसे मेरे youtube से कोई मतलब नहीं है, एक। दूसरा हिजाब वाली, हिजाब फैशन की चीज़ नहीं है, लड़कियां कैसी होती हैं, शादी के टाइम अबाया पहन लेती हैं, शादी के टाइम अबाया हटा देती हैं, हिजाब में उसमें तुमने हाईलाइटेड बाल दिखाए हैं, पूरा दुपट्टा पीछे खिसका दिया है, मेकअप भर भर के किया है, हिजाबी औरतें ऐसी दुल्हन नहीं बनती हैं। तो वो वाली video भी आप डिलीट कर दीजिए प्लीज़ अपने चैनल से। कितनी बेशरम बहू है कि पूरी पूरी रात घर से बाहर रहती है, चार बजे घर में लौट कर आती है और सास जो है ये पूछ रही हैं कि क्या पूरी रात वहाँ पर रुकोगी, सुबह आओगी क्या? मतलब उनको बेचारी को ये पता ही नहीं है। एक तो तुम यहाँ पे रहती नहीं हो, दूसरी बात कम से कम जितने दिन के लिए आती हो उतने दिन तो अपने सास के साथ रुक कर बैठो, प्यार से बतियाओ, बातें करो, दिन भर की बातें करो, उनकी तबीयत के बारे में पूछो, उनके अच्छे बुरा क्या उनको लगता है उनके बारे में पूछो, उनके मन की बातें जानने की कोशिश करो कि आप उनसे दूर रहते हो तो क्या उनको अच्छा लगता है, नहीं लगता है, याद करते हैं, नहीं करते हैं। उनके नसीब में तो बेचारी के ना ये भी नहीं है। एक्चुअली आपकी भाभी एक फ्लोर ऊपर रहती हैं तो तुम्हारी मम्मी के नसीब में वो नहीं है कि जिस तरह से वो अपने पोते को खिलाती दिन रात साथ में रहती है ना। जो आम घरों में ऐसा होता है कि बच्चे जो है ना मोस्टली दादी के हाथों में ही पलते हैं। माँ तो बस अपना ये रहता है दूध वूध पिलाना है, हो गया सब कुछ, चलो ठीक है, कपड़े वपड़े दे दिए, फीड करा दिया, लो भाई लो मम्मी आप पकड़ो, मैं काम निपटा देती हूँ। आम घरों में ऐसा होता है, लेकिन आपके घरों में बिल्कुल डिफरेंट होता है। और आपकी सास को तो बेचारे को उनको देखना भी नसीब नहीं होगा, वो सिर्फ नसीब होगा video कॉल पे। चलो भाई वो वक्त आएगा तब भी हम देखेंगे, तब आप क्या कर कर दिखाती हो। बाकी सारे लोग तो आपको दुआ ही देते हैं और मैं भी यही दुआ करूँगी कि इंशाअल्लाह जल्दी ही आप जो हैं पेरेंट्स बने और आपको ये पता चले कि एक्चुअली में पेरेंट्स हुड होता क्या है और बच्चे और माँ का एक्चुअली में असल रिश्ता होता क्या है। शायद आप इस बात को समझ पाओ कि फ़नी उसके माँ बाप से दूर रहकर कैसा महसूस करता है और उसके माँ बाप अपने बेटे से दूर रहकर कैसा फील करते होंगे। वो जा रहे हैं तो ऊपर से गेट खोल के बालकोनी में से वहीं से चिल्ला के पूछ रही है भैया घर की बहू जो सुबह को सुबह सुबह जो है ना चिल्ला के उनसे पूछी कब आओगे, जाने दे भाई उसको, जितने दिन तुम यहाँ रह रही हो उसको चैन की सांस जीने दे दे। वहाँ पे इबादत की रात थी और वहाँ पे सहरी का भी इंतज़ाम था, उसके बावजूद भी वो बेचारा वहाँ से छोड़ छाड़ के भाग के आया है इसके लिए। और पराठे किसने बनाए हैं? अम्मा ने बनाए, क्योंकि खुद तो पहले खाला के घर पड़ी रही, फिर उसके बाद कोई फ़िक्र नहीं हुई, उसके बाद ऊपर आके अटम्बर पे चढ़कर बैठ गई और फिर बेचारी वो तो बनाती रहा। जब उसने देखा है कि तुम नीचे नहीं आई और अभी तक नहीं बनाए टाइम देख कर, तो उन्होंने बेचारी ने पराठे बना कर रख दिए। इसको कहते हैं ममता। समझ में आ रहा है चालू Appi आपको? अब फ्रेंड्स नेक्स्ट डे हो चुका है और नेक्स्ट डे का कंटेंट शूट करने के लिए हम निकल पड़े हैं।
अब उन दोनों बच्चियों को कपड़े दिलाने के लिए, क्योंकि आज का कंटेंट तो फिक्स है, दुकान पे जाएंगे, इनको इनकी पसंद के कपड़े दिलाएंगे और फिर वहाँ पे कंटेंट शूट करेंगे। अब देखो यहाँ से निकल के हम चले फर्नीचर वाले के यहाँ। फर्नीचर वाले के यहाँ हमने जो देखना था वो देख लिया। अब ये जो फर्नीचर है ना, ये इन्होंने मेंशन नहीं किया कि ये क्यों देखा जा रहा है। हालांकि वो फर्नीचर हो सकता है अपनी नानी के लिए लिया जा रहा हो, क्योंकि नानी का रूम मेक ओवर करने का अब उठा लिया है ना बीड़ा इन्होंने। आखिरकार लोगों का कहने का फ़र्क पड़ ही गया उन पर। चलो भाई अच्छा है। हाँ वो अलग बात है कि देर आए दुरुस्त आए, पर देर तुमने ज़्यादा कर दी, इससे पहले बेचारी नानी चोट खा बैठी। अब देखो दोनों बच्चियों को कपड़े दिला दिए, जो कहा है ना ये अच्छा है, लेके वो नहीं आई है, लेके कोई दूसरा ही आई है। और फिर निकल कर जा रही हैं, क्योंकि वहाँ पे मोदहा में बंदर बहुत है ना, तो बंदर जो है वो तार पे लटक गए हैं। ओए देखो, ओए रुको रुको, और भाई साहब क्या मुंह बनाया, जरा एक बार स्क्रीन पर नज़र मारिए। हट जा बेटी खाला, हट जा, हट जाओ भी नहीं, बड़ी है भाई तुमसे। तो कहती है कि हट जाओ काट लेगा, पर उनको पता है कि ये लोग नहीं काटते हैं जब तक इनको नहीं छेड़ो। और जानवर ऐसे ही होते हैं, जब तक आप उनको ना छेड़ो या उनके बच्चों पर ना बनाती है ना, वो तब तक नहीं काटते हैं, चाहे फिर उसमें कुत्ता बिल्ली या बंदर कोई भी जानवर हो। बुरी तरह से डर रही हैं, आंखें इधर उधर मटका मटका के, लेकिन नहीं, कंटेंट शूट करना नहीं मिस कर सकती। भाई ऐसा कंटेंट है कि मुझे इतरा इतरा के आंखें मटका मटका के डर के दिखाना है, और वो मैं कंटेंट शूट करना कैसे भूल जाऊँ। भले चाहे फिर फनी का फ़ोन आए तो फ़ोन जो है वो कोई और ही मेरे कान पे क्यों ना लगाए भला, पर मैं शूट करना नहीं छोड़ूंगी। देखो जरा स्क्रीन पर, डरना भी ज़रूरी है, रिकॉर्ड करना भी ज़रूरी है और फ़ोन सुनना भी ज़रूरी है। और जहाँ से गुजर कर जा रही है वो जगह देखो जरा कैसा एरिया है। आंखें मटका मटका के कहती है वो भी है ये भी है, उंगली दिखा दिखा के, अरे भाई ये भी है वो भी है, मगर तुम्हें शूट करना बंद नहीं हो रहा है। आय हाय तू तड़ाक से बोलने वाली हेलो जी, कहती है बंदरों का हमला होने वाला था, अभी हुआ नहीं है ना, हुआ होता तो तुम फ़ोन करने लायक और रिकॉर्ड करने लायक नहीं होती। जता दिया और बता दिया कि देखो भाई अम्मा का रूम हो रहा है यहाँ पे खाली। आप लोग सब कहते थे ना अम्मा का रूम करवाओ, अम्मा का रूम करवाओ, तो चलो भाई हम करवाने बैठ गए। और ये भी बता दिया कि ये एक्चुअली हमारा घर नहीं है, ये मामू का घर है। तो भाई मामू का घर भी है तो कौन सा तुम अपने नाम थोड़ी ना रजिस्ट्री करा रहे हो, मेक ओवर करके अच्छा करके ही तो दिखा रहे हो उनकी माँ के लिए। तो उसमें तुम कुछ अच्छा करोगे तो मामू लोगों को क्या ऑब्जेक्शन। अपनी बातों में खुद ही फंस गई चालू Appi. भाई कौन मना कर देगा अगर तुम किसी का भी मकान हो और उसमें तुम्हारी माँ रह रही है और वो माँ को अच्छी तरह से रखने के लिए ही वो वहाँ पे कुछ भी मेक ओवर दीवारें अच्छी करा रही हो या वहाँ कुछ सजा धजा के उसको अच्छा कर रही हो, तो वो कौन सा माँ थोड़ी ना अपने साथ ले जाएंगी, या तुम मेक ओवर कराने से कौन सा रजिस्ट्री अपने नाम कर लोगे, वो घर अपने नाम कर लोगे, तो मामू लोगों को क्या ही दिक्कत होने वाली है। बड़ा घटिया एक्सक्यूज़ दिया। और सबसे बड़ा एक्सक्यूज़ तो ये देती आ रही है इतने सालों से, क्योंकि लोग टोकते आ रहे हैं कि अम्मा का घर ऐसा क्यों है, अम्मा का कमरा ऐसा क्यों है। कहती क्योंकि हमारे साथ ही रहती हैं। तुम्हारे साथ कितना रहती हैं, साल के अगर तीन महीने तुम्हारे साथ रहती हैं तो बाकी के नौ महीने यहाँ पे भी तो रहती हैं ना, या छः महीने वहाँ रहती है तो छः महीने यहाँ पे भी तो रहती हैं ना इसी कमरे में, तभी तो उनके पास इतनी सारी चीज़ें और उनको रहने के लिए कमरा दिया गया है। कहती हैं क्योंकि ये घर प्रॉपर अम्मा का नहीं है। कैसे अम्मा का नहीं है भाई, जो अम्मा का है तो ही तो वो बच्चों का है, कौन सा तुम्हारे मामू लोगों ने खरीदा थोड़ी ना है।
माँ बाप का होता है तो उनके बच्चों को मिलता है, फिर उनके बच्चों को मिलता है, ऐसे ही तो मिलता है। तो अम्मा का कैसे नहीं है ये बताइए आप मुझे, कौन से एंगल से आप कह रही हो कि अम्मा का नहीं है? अब जैसे कि जो घर तुम्हारी भाभी ने ख़रीदा है वो डेफिनेटली तुम्हारी अम्मी का नहीं है, लेकिन जो तुम्हारे भाई ने उनको ख़रीद कर दिया है वो डेफिनेटली तुम्हारी अम्मी का घर है। और उसके बाद जो है फिर वो जो हो जाएगा वो तुम्हारे पापा के पास आ जाएगा, एंड then उसके बाद वो फिर किसको मिलेगा, रू बेबी को मिलेगा, क्योंकि उनके पापा का घर है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप नया ख़रीद लेते हो, अपनी पुश्तैनी ज़मीन को छोड़कर कुछ अपना नया ख़रीदते हो, वो आपका अपना होता है। लेकिन ये तो आपका बहुत ही पुराना पुश्तैनी घर है, तो यानी कि आपके नाना के टाइम का घर है, तो नानी का क्यों नहीं है? वो एक अलग बात हो सकती है कि ये जो हिस्सा है ये बटकर जो है मतलब दे दिया गया हो कोई से मामू को, लेकिन उन मामू ने तो ये रहने के लिए अपनी अम्मा को दे रखा है ना। तो अगर अम्मा अच्छी कंडीशन में रहेंगी तो मामू को क्या दिक्कत है? हो सकता है मामू की इतनी हैसियत ना हो उनका रूम जो है वो मेकओवर कराने की या अच्छा कराने की, इसलिए इस कंडीशन में पड़ा है। पर आपकी हैसियत तो है, भाई की हैसियत तो है अच्छा कराने की। हाँ, फिर एक और एक्सक्यूज़ कि सिर्फ ये रूम कराने से कुछ नहीं होगा, बाहर झरझर हालत है, ये वैसी हालत है, फिर भी आप तो रूम करा ही रही हो ना। तो जो स्टेप अब ले रही हो चालू, अपनी खुद की बातों में फंस गई, जो स्टेप आप अभी ले रही हो वही स्टेप आप दो साल पहले, तीन साल पहले भी ले लेते, बस उतना ही था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं था। अब चालू अपनी कोई चीज़ खरीद के लाए, किसी के लिए कुछ करे और वो ना दिखा दिखा के उसको तीन चार बार ना दिखाए और सबको ना दिखाए और उसको शूट ना करे बार बार, ना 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 ना, पॉसिबल ही नहीं है। बेचारी वो कपड़े लेकर खड़ी हैं, उनके पापा जो है वो काम में लगे हैं, अरे मामू इनके कपड़े तो देख लो, अरे मामू इनके कपड़े तो देख लो, अरे भाई देख लिए ना, तीस लाख लोगों ने तो देख ही लिया ना, तुम्हारा काम हो गया। और रही बात मामू की, तो जब बच्चियां पहनेंगी तो मामू देख ही लेंगे, अब लेके तो वो अपने ही घर पर जाएंगी ना। कहती है इनके सुबह के सिंपल हैं, तो फ़नी कहते हैं अच्छा सुबह के अलग शाम के अलग है। अरे फ़नी बाबू तुम्हें क्यों इतनी प्रॉब्लम हुई, तुम क्या ये पहली बार सुन रहे हो? तुम आठ नौ साल से चालू Appi के साथ कांटेक्ट में हो, तीन चार साल से वो व्लॉगिंग कर रही हैं, सुबह के अलग कपड़े बनते हैं उनके, शाम के अलग कपड़े बनते हैं उनके, तो तुम्हें नहीं पता? तुम्हें तो वो हर एक एक चीज़ दिखाती थी, बताती थी, दिन रात तो तुम लोग चैटिंग करते रहते थे। अब देखो फ़नी अम्मा और जो इनकी हेल्पर है वो कहीं जा रही है रोज़ा इफ्तार पर कहीं बाहर, तो सिर्फ अब कौन रह गया, सिर्फ चालू Appi रह गई। तो सिर्फ अपने लिए इफ्तारी बनाई जा रही है, प्याज के पकौड़े। आज पहली बार हमारी चालू Appi काम करने के लिए दिखी हैं किचन में, तो चलो भाई सब ताली बजाओ, ये आज काम करने के लिए पहली बार आई, और वो भी सिर्फ खुद के अकेली के लिए, क्योंकि ना उसमें फ़नी शामिल है, ना उसमें सानाबाजी है, ना पापा हैं और ना ही उनकी अम्मी हैं। तो बस अकेली अपनी खाला और दोनों लड़कियों के साथ बैठ के रोज़ा इफ्तार कर लिया, और सिर्फ उन्हीं के लिए ही बनाया गया है इफ्तार। रुखसाना बाजी जा रही हैं और आज फिर खाएंगी दबा के। भाई फ़नी भाई क्या लैंग्वेज आपकी छी। अब बेचारी अम्मा को पता है कि ये तो वही ढाक के तीन पात करने वाली, क्योंकि इसको आता जाता तो कुछ है नहीं, चीज़ें बिगाड़ेगी, तो वो बेचारी हेल्प करने के लिए वहाँ पर आ गई है। तो कहती है पानी नहीं डालना, वो सामान ला ला के दे रही है, देखो लो ये ले लो, ये ये बेसन ले लो, ऐसे ले लो, कटोरे में बेसन डाल के दिया, अगली प्याज काट रही है अभी तक भी, तो वो सामान दे रही है, कह रही है नहीं इसमें पानी नहीं डलता, इसमें प्याज का जो पानी होता है ना अपने आप ही होता है। वाह चालू Appi नई चीज़ें सिखा रही हो अपनी एक्सपर्ट सास को, जिनको खाना बनाते बनाते उम्र हो गई। और बेचारी वो बाजी वो कितनी हैरानी से देख रही है, कह रही है बस इससे हो, प्याज से हो जाएगा।
<laughs> नई चीज़ सिखा रही है ना रुखसाना बाजी, ये बहुत ही आसानी से हो जाता है क्योंकि प्याज अपना पानी छोड़ता है। अगर प्याज को बहुत ज़्यादा बारीक काटते हो तो प्याज जो है और उसमें उसमें नमक मिला कर रख देते हो तो जो प्याज है ना वो पानी छोड़ देती है। तो इसलिए जब उसमें सारी चीज़ें मिलती हैं तो उस मगर दो चम्मच तीन चम्मच पानी तभी भी उसमें डालना पड़ता है, तभी वो इस कंसिस्टेंसी में होता है कि जिसमें आप उसको पकौड़े के रूप में तोड़ सकें तेल में। अब कह रही है नमक डाल दीजिए जो डालते हैं अंदाजे का, तो वो कहता है अभी तक तुझे नमक का अंदाज़ा नहीं हुआ। देखा, ये है एक्सपर्ट। और आखिरकार सबको पता चल ही गया कि एक्सपर्ट यहाँ कौन है। छेड़ कर कहते हैं उनको, हेल्पर को छेड़ के कहते हैं कि मैंने शादी के बाद सीखा है। सब कहते हैं <laughs> शादी से पहले ही करते थे, सऊदी में खाना बनाते थे अब। हाँ भाई सब पता है हमें। प्याज छील कर दी है, कट फनी ने किया, लेकिन इतने बीच में इनको ये होश नहीं आया कि छिलके पड़े उनको हैंड टू हैंड वहाँ से उठाकर डस्टबिन में डाल दिया जाए, यानी कि साथ के साथ ही चीज़ें समेट दी जाए। भाई चालू Appi से मैं इतनी उम्मीद कर रही हूँ, नहीं गलत है shabnam, इतनी उम्मीद मत करो चालू Appi से। और भाई कितना दम लगा के <laughs> बेसन में प्याज को मसल रही है, देखना जरा स्क्रीन पर। कहा था ना हमने पूरा चिपका जा रहा है, पूरा चिपका जा रहा है, दो तीन चम्मच पानी की ज़रूरत होती ही है इसमें। भले ही प्याज कितना भी पानी छोड़ दे लेकिन बेसन में उतनी कंसिस्टेंसी नहीं ला पाती है जितनी वो पकौड़ी तोड़ने के लिए चाहिए होती है। अब देखो मतलब प्याज का तो तैयार हो गया, तो दूसरी जगह अलग बेसन घोला है जिसमें आलू के पकौड़े बना रहे, वो इतना पतला कर दिया और बेसन भी ख़त्म हो गया है, बेसन भी ख़त्म हो गया है और पकौड़े का बैटर इतना पतला कर दिया है कि वो जो है ना उसमें मतलब वो सही से कोटिंग भी नहीं हो पाएगी आलू के ऊपर। फिर कहती है बेसन भी ख़त्म हो गया और ये पतला हो गया है। सचमुच में ना मुझे इनको देखकर ना वो याद आती है जैसे आजकल बहुत सारी रील्स वायरल हो रही है ना, पापा की परी जो किचन में काम करती हैं। ये तो पापा की परी भी नहीं है क्योंकि ये तो पापा को ही बुरा भला कहती है कि पापा की जगह भाई ने ये सब कुछ किया है, तो ये भाई की परी भी नहीं है एक्चुअली। और मेरी बेटी वाकई पापा की परी है, लेकिन पापा की परियों वाला एक भी काम नहीं है उसका, मतलब वो बहुत ही समझदार है और बहुत ही अच्छे से काम करती है। इससे तो आधी से भी कितनी उम्र कम है, लेकिन फिर भी कम से कम इससे जो ना पचास गुना चीज़ें ज़्यादा वो कर लेती है और पचास गुना चीज़ें ज़्यादा अच्छी बना भी लेती है। अब लो भाई, अभी मैं कह ही रही थी और आ गई वो ये बात, तेल गर्म हुआ नहीं और उसमें पकौड़ी डाल दी है कच्चे तेल में ही। अम्मा गई और वही पकौड़े चालू, बस ये बात रह गई कि गुलगुले नहीं बनाए। भाई ये रस्म क्यों हटा दी तुमने गुलगुले बनाने की, वो भी बनानी चाहिए थी ना, आज तो तुम अकेली सारी तैयारी कर रही थी। चलो गुलगुले ना सही, पापड़ तो आखिरकार तल ही लिए। और देखो इफ्तार कर रहे हैं तो रूह अफ़ज़ा जो बनाते हैं ना <laughs> वो किस में रख रखा है, डिश में। जिस डिश में इनको दाल सब्जियां ये परोसनी चाहिए वो तो डायरेक्ट उठा के कुकर ले आते हैं जिसमें सर्व करना चाहिए, लेकिन उस डिश में क्या करके रख रखा है, रूह अफ़ज़ा। देखिए जरा स्क्रीन पर। अब भाई रोज़ इफ्तार तो हो गया है, भड़बड़ी में हमने किचन गंदा कर दिया था, चलिए आकर उसको साफ़ कर देते हैं। इतनी अकल तुम में है नहीं, क्योंकि तुम्हें इतनी अकल किसी ने ना दी है ना तुम में खुद में आई है कि जैसे ही कोई काम करते रहते हो तो छिलके पुलके जो भी हैं वो साथ के साथ उनको उठाते रहें, डस्टबिन में डालते रहें, हाथ धोते रहें और उससे हाथ भी साफ़ सुथरे रहते हैं, हाइजीन भी मेंटेन होता रहता है और चीज़ें भी साथ साथ साफ़ होती रहती हैं। अब रूम एकदम सही हो गया। अब रूम दिखा दिया, कितनी बार रूम दिखाओगी भाई, ख़त्म हो गया कंटेंट। अभी कभी नीचे का रूम, कभी अम्मा का रूम, कभी अपना बेडरूम, कभी अपना ड्राइंग रूम, कभी नानी वाली अम्मा का रूम मेकओवर मेकओवर मेकओवर, भाई पक गए अब मेकओवर, बहुत पुराना कंटेंट हो गया है, कुछ नया लेकर आओ। अब खाला जा रही हैं तो कह रही हैं चलो अच्छा लगा तुम लोग आए और चलो अब निकलो। ऐसे कौन निकालता है भाई, बदतमीज़ लड़की। ओ सॉरी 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 सॉरी, बदतमीज़ औरत। और देखो भाई साहब आ गया वो सीन जो कि ये हमेशा ही ये करती हैं। वो एक अलग बात है कि आज कर कर दिखा भी दिया है कि आ जाओ, हम जो है ना फेक कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं, फेक एक्सप्रेशन शूट करेंगे तो तुम बाहर से आओ और मैं शूट करूंगी। वाह शालू अपी कितना अच्छा रूम बना दिया है। और पकड़ी गई, कहती तुमने ओवर एक्टिंग कर दी, क्योंकि आज ये पकड़ी गई है ओवर एक्टिंग कर दी, अदरवाइज तुम ना इन बच्चियों से बार बार यही कराती हो रिपीट में। ये हो गया था जैसे उसने टॉस दिया था और उसने जो ना वो कुछ बोल दिया, क्योंकि ये तो एट the moment वाली बात होती है, तो तुमने उसको दोबारा से रिकॉर्ड करा के बड़ी अच्छी बात कही है माशा, फिर से बोलना कि क्या कह रही थी अम्मा। और अभी उन्होंने जो बोल दिया सो बोल दिया, इस बात को आप कहकर भी तो बता सकती थी ना कि हाँ इसने ऐसा किया है, लेकिन नहीं, फिर से करो, टेक टू टेक वन। भाई एक्टर एक्ट्रेस आपके भाई भाभी हैं, आप नहीं हो, तो प्लीज़ बस कर दो ये फेक करना। और भाई पर्दे कितने गंदे लगाए हैं। और हाँ फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं, ये वेलवेट नहीं है फैब्रिक, इसको साटन फैब्रिक बोलते हैं। ये साटन फैब्रिक होता है जो चिकना सा स्मूथ सा मोटा सा कपड़ा होता है ना, बार बार उसको वेलवेट वेलवेट बोल रही थी। वेलवेट पता है क्या? वेलवेट वो होता है जो आप सर्दियों में पहनती हो, वेलवेट के सूट, या वेलवेट की रजाइयाँ होती है, या वेलवेट की बेडशीट होती हैं। पर्दे वेलवेट के नहीं होते हैं। इन्होंने ये अमेज़न से मंगाए पर्दे, तो उन्होंने कलर देखा होगा, क्योंकि कई बार कलर ना चेंज हो जाता है, तो इन्होंने सोचा होगा कि रूम के अकॉर्डिंग इनको जो ना थोड़ा सा हल्का सा पिस्ता ग्रीनिश कलर चाहिए था, वो आया कौन सा, ब्लूइश कलर। कहती कितना फेक कर दिया, इतनी भी एक्टिंग नहीं करनी थी, दूसरी एक्टिंग करनी थी। हाँ बेटा अब ना एक्टिंग आप अपनी चालू अपी से सीख लो, क्योंकि वो एक्सपर्ट हो गई हैं एक्टिंग कर करके। बच्चे की एक्टिंग करनी हो तो, इनोसेंट की एक्टिंग करनी हो तो, चालू की एक्टिंग करनी हो तो, वाइफ की एक्टिंग करनी हो तो, हाँ बस नहीं कर पाती है ना तो भाभी की एक्टिंग नहीं कर पाई, क्योंकि उन्होंने ऐसा मौका नहीं दिया ना कि जो ये एक्टिंग करें, और ना बहू की कर पाई है, क्योंकि वो भी ऐसा मौका नहीं देते, वो सीधे साधे से जेन्युइन लोग हैं। कहती है पढ़ते पढ़ते सो गई है, मतलब तुम्हें सोते हुए दिखाना जरूर, चाहे उसकी कुछ सेकंड की क्लिप दिखानी, लेकिन दिखाने जरूर। कब अपनी हरकतों से बाज आओगी आप कि सोती हुई बच्चियों को शूट करना बंद करो, वो किस कंडीशन में सो रही हैं। अब खुशी खुशी बता दी फनी ने मेरे लिए गिफ्ट लिया था, बहुत ही खुशी खुशी ये। और अभी फनी बोल रहा था कि ये इसको पसंद नहीं है। पहले आपस में दोनों में अभी भी कंटेंट शूट करने से पहले बातें तो कर लिया करो कि मैंने क्या बोला है, तुमको क्या बोलना है, कम से कम दोनों की एक बात तो होनी चाहिए। और भाई उसका तो खुशी का ठिकाना नहीं है, क्योंकि वो ये लगा के देख रही है, ये लाए अच्छा बॉडी का लाए हो, अच्छा फेस का नहीं है, अच्छा इसका तो ये बहुत ही अच्छा है, मैं इसको पैलेट को ऐसे लगाऊंगी वैसे लगाऊंगी। भाई तुम खुश, मैं ईदी में मतलब ऐसे सामान कौन देता है इसको, इतना पीआर में वो सामान आता है दुनिया भर का इसके पास इकट्ठा है, कॉस्मेटिक इससे संभाला नहीं जा रहा, तुम उसके ऊपर से और कॉस्मेटिक ले आए हो, कुछ और नहीं मिला। हाँ तुम कुएं के मेंढक हो, इससे ज़्यादा आप सोच नहीं सकते। कहती हैं एक लड़का ऐसी चीज़ें खरीदे, अरे आदमी जो होते हैं ना, जो शौहर होते हैं वो लड़के ही होते हैं, वो कोई औरत नहीं होते हैं, सबके शौहर होते हैं और सबके शौहर लेकर आते हैं। तो इसलिए कौन सी दुनिया में जी रहे हो, दुनिया के उस दायरे को थोड़ा सा बढ़ाओ जहां आप ये सोचती हो कि एक हस्बैंड जो है वो कॉस्मेटिक नहीं खरीद सकता। लद गए वो ज़माने।
अब पाँच मिनट का कंटेंट ये शूट कर लिया, body mist, body lotion, body scrub, ये वो फलाना ढिमाका। आपने ये कैसे चूज़ करा था? और चाहे वो दिखाया नहीं है, चाहे खुद ने ही खरीदवाया हो वहाँ पे खड़े होके वो, क्योंकि पेटीएम करो वो तो तुमने ही करा होगा, जब भी तो इसकी पेमेंट हुई होगी झूठी। वाह कितनी अच्छी फ्रेगरेंस है। हाँ भाई नहाती नहीं हो तो तुम्हें तो बहुत सख्त ज़रूरत है इन सब चीज़ों की।
बाकी का हम आपको नेक्स्ट व्लॉग में दिखाएंगे कि अम्मा का रूम का कहाँ तक काम चला है, ईद की तैयारी क्या क्या हो रही है। और अब हम जा रहे हैं और पीछे हमने लाइट जला रखी है। वैसे हमें लाइट पसंद नहीं है क्योंकि हमें रोशनी नहीं पसंद, क्योंकि हमें सोना, और वैसे हमें अंधेरे में लाइटें शीशे पे भी चिपकानी है और बेड पे भी चिपकाना है, है ना। हम कितने समझदार फ्रेंड्स। और ये तो आपने बताया ही नहीं कि जिस ट्रेडमिल को आपने यूज़ नहीं करा उस ट्रेडमिल को आपने कहाँ पे फेंक दिया। जैसे वहाँ से सोफ़ा गायब कर दिया है, ऐसे यहाँ से ट्रेडमिल गायब कर दिया, लेकिन रखा कहाँ है वो तो बताइए, या उसकी ज़रूरत नहीं समझी उसको भी बेच दिया आपने। और इतनी प्यारी ईदी देने के लिए thank you भी बोल रही है और वो कह रहे इतना तो बनता ही है। वाह, ऐसा लग रहा है कि जैसे उन्होंने ना सोने का हार ला के दिया है। कितनी कैजुअली बोल रहे हैं भाई इतना तो बनता ही है ना, तुम्हारी पहली ईद है, पहली ईद है और ये सामान, वाह। वो भी जो उनकी पूरी ड्रेसिंग टेबल भरी पड़ी है, इतना पीआर में सामान आता है डेली, कोई ना कोई एक जो है ना कुछ ना कुछ प्रमोशन के लिए पापा अर्थ मामा अर्थ पता नहीं कहाँ कहाँ से कितना सारा सामान आता रहता है। और कितनी सारी कॉस्मेटिक ये खुद भी खरीद के लेकर आई है। अभी मेकअप खरीद के लेकर आई थी, उससे पहले मेकअप खरीद के लेकर आई थी, फिर जब यहाँ आई थी तभी भी मेकअप खरीद के लेकर आई थी जब वो मामू की बेटी को साथ में लेकर गई थी। इतना होने के बावजूद भी डेली इनको कोई ना कोई ब्यूटी प्रोडक्ट ही आता, उसके <laughs> बावजूद भी अभी परफ्यूम खरीदे, ये खरीदा, लेकिन क्या अकल लगाई है। हो सकता है वहाँ से भी भैया पेड प्रमोशन करा के और उसके ये भी सब कॉलैब में उठा के ले आए हों और ये गिफ्ट देने का बहाना दिखा दे, क्योंकि ये सब कुछ इनका बिना कॉलैब के चलता ही कहाँ है। चलिए भैया मैं भी चलती हूँ। इसके साथ साथ video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो subscribe कीजिएगा और प्यारे प्यारे से कमेंट छोड़ना बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। और कौन सा पार्ट और कौन से पॉइंट ज़्यादा अच्छे लगे वो भी कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट video में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।